हेलो दोस्तों आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटुब चैनल नर्सिंग रिव्यूज एंक्यूज में दोस्तों आज एक बार फिर से हम लेकर आचुके हैं एक और लेटेश्ट वीडियो आपके लिए जो होने वाली है लेटेश्ट वेकेंसी के बारे में यहां दोस्तों बिलकुल लेटेश्ट वेकेंसी आपको हम बताने वाले है परमानेंट वेकेंसी है दोस्तों ओल इंडिया के कंड़ेट यहां पर एपलाई कर सकते हैं दोस्तों सेलेरी कितनी होने वाली है और आपको यहां पर एपलाई कैसे करना है पूरी इंप्रमिशन आप आपको इस वीडियो में देंगे तो हमारे साथ वीडियो में अंतक जरूर बने रहे दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो Like और Share कर देना जहां दोस्तो वीडियो को Like और Share जरूर करें दोस्तो अभी तक आपने हमारा चैनल subscribe नहीं किया है nursing reviews and cues तो दोस्तो अभी subscribe कर ले हमारे चैनल को subscribe पर क्लिक करें और bail icon दबा का all notification पर जरुर क्लिक करें दोस्तो यदि आपने all notification पर क्लिक नहीं किया है दोस्तो तो आपको आने वाले सभी वीडियो की update नहीं मिल पाएगी हमारे चैनल से सभी वीडियो की अपडेट पाने के लिए दोस्तो ओल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करें यहां चिस वेकेंसी के बारे में हम बात करने वाले हैं दोस्तो वो होने वाली है एम्स मंगलागिरी से जी दोस्तो 22 को requirement of tutor clinical instructor college of nursing at EMS मंगलागिरी direct recruitment basis दोस्तो direct recruitment यहाँ पर निकाला जा चुका है पूरी notification रिली जोज गया है दोस्तो पूरे information हम आपको इस वीडियो में देंगे तो हमारे साथ बने रहें आप यहाँ देख सकते हैं name of post तो name of post यहाँ पर tutor या clinical instructor college of nursing यानि कि यहाँ पर vacancy जो होने वाली है वो tutor की होने वाली है और pay level आपका दोस्तों यहाँ पर 10 रहने वाला है यानि कि salary आपकी one leg के above रहने वाली है ग्रूप आपका यानि कि grade जो है वो first grade रहने वाली है total post यहाँ पर 17 है general के लिए 9 post होने वाली है OBC के लिए 4, ST के लिए 2, ST के लिए 1 और EWS के लिए एक post दोस्तों category wise post यहाँ पर आपको बता दिये हमने limit आपकी age की जो है वो 35 years तक है यानि कि 35 years तक के candidate यहाँ पर apply कर पाएंगे qualification यहाँ पर BST nursing मांगा गया है तो only BST nursing वाले candidate ही यहाँ पर apply कर सकते हैं दोस्तों इसके अलावर दोस्तों आपको registration होना चाहिए nurse का और आपको tutor यानि कि teaching का experience यहाँ पर गया है जो होना चाहिए three years का यानि कि तीन साल का आपका teaching experience हो तो आप को यहाँ पर preference दिया जाएगा यादि नहीं है तो भी आप भड़ सकते हैं the above vacancies are provisionally and subject to variation यानि अभी vacancy को बढ़ाया या गटाया भी जा सकता है reservation will be as per government India policy reservation जो है government of India के अनुसार रहेंगे यहाँ पर आपको लिखा गया है as limit will be last date of online application submission यानि कि online application form की जो last date is age cutoff वही रहने वाली है general conditions की बात करें तो all the posts carry allowance submission to central government employees to similar status age शेंशन एंड आम्स मंगला गिरी तो आम्स मंगला गिरी की वेकेंजी है और यहाँ पर last date जो है दोस्तो तीस 15 अप्रेल तक रहने वाला है यानि कि आपका जो है 15 मार्च से application form start हो गए है दोस्तो 15 मार्च से online application form start हो गए है जिसकी website msunglagri.edu.in यहाँ पर आप apply करेंगे जो कि 15 अप्रेल तक आप apply कर सकते हैं क्यों क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तो आप यहाँ देख सकते हैं application start से 30 दिन तक आपकी जो है large date रहने वाली है इसके बाद दोस्तो large date के बाद में application to the next working days आपको जो है application form online fill up करना है जी हाँ दोस्तो online application form fill up करना है has to be send along with self-attested copies of certificate documents supporting fill up essential criteria of age तो दोस्तो सारे documents आपको भर देने के बाद form भर देने के बाद online उसके बाद आपको hardcopy जो है form का सारे documents लगाकर सेल पर टेस्टेट करके आपको जो है 15 दिन के अंदर जो है आपको बेजने होंगे जी हाँ दोस्तो hardcopy आपको यहाँ पर बेजनी होगी online application form की जिसका address आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तो यह address दिया हुआ है यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं दा इन्वलॉप कंटेनिंग दा अप्लिकेशन शुद बी सेपरेटेट विद अप्लिकेशन फोर दा पोस्ट ओफ ट्यूटर या क्लिनिकल इंस्टक्टर फोर कोलेज ओफ नर्सिंग एट एंस मंगला गिरी यह आपको उपर मेंशन करन इन्वलॉप जो रहेगा आपका जो लिफाफा रहेगा उसके उपर आपको यह मेंशन करनी होगी यह लिखनी होगी आपको दोस्तों इसके बाद आगे हम जाएं तो आल एप्लिकेशन आर एडवाइज टू एप्लिकेंट्स एडवाइज टू कीप कोपी और आपको इन्वाइन पेमेंट आपको करना होगा डेटो पर आपको लगानी होगी काश सर्टीफिकेट पी डवलो डी सर्टीफिकेट और एनी अधर आपकी जो रिक्वायरमेंट से वह सब आपको आपको अप्लोड करनी होगी CBT आपका होगा दोस्तों इसमें computer-based exam होने वाला है जिसमें आपको यहाँ पर जगे दिये चेननाई, Mumbai, Delhi, Kolkattah, Jodhpur, लकनाव, पटना, नागपूर और यहाँ पर इन सभी जगे पर आपका online जो है paper होगा आप कोई साभी choose कर सकते हैं इन में से age relaxation की बात करें तो as per government rules के इसाफ से आपको age relaxation भी यहाँ पर दिया जाएगा यहाँ दोस्तों government rules के इसाफ से आपको age relaxation भी मिलने वाला है All India की candidate यहाँ पर apply कर सकते हैं तो दोस्तों जल्दी apply करें जिसको भी apply करना है वो जल्दी से apply करें online application form start हो चुके हैं अब बात करेंगे हम फीस की तो फीस यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं एक अजार रुपे फीस है जनरल ओबीसी और एक सर्विसमें के लिए 800 रुपे फीस एस्टी एस्टी के लिए रहने वाली है और अधर कंडेट्स के लिए कोई फीस यहाँ पर नहीं है नो अबजेक्शन सेटिफिकेट आपको लगाना होगा प्रोबेशन प्रियर यहाँ पर दो साल रहने वाला है दोस्तों बिल्कुल पर्मानेंट वेकेंसी है और अच्छी खासी यहाँ पर वेकेंसी है लाज डेट आपको मैंने बताई दिये हार्ड कोपी भेजनी होगी उस तो जरूर जोइन कर लें यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नोटिफिकेशन हम इस पर सेर करते हैं यह नोटिफिकेशन सेर किया हुआ है 20 जनवरी का यानि कि कल का और यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी नोटिफिकेशन हम सेर करते रहते हैं दोस्तों 142 यहाँ पर एक प राब्द कर सकते हैं वीडियो उसका तो दोस्तों अधे आभी तक जोइन नहीं किया है तो जरूर जोइन कर लें थैंक यू